जो लोग हमारे चैनल को पहले से फॉलो कर रहे हैं उन्हें एक चीज़ तो पता है कि अगर कहीं पे मुझे कोई परफॉर्मेंस किसी इंडियन आइडल कंटेस्टेंट की या किसी रियलिटी टीवी शो कंटेस्टेंट की अच्छी लगती है तो मैं उसके बारे में बात ज़रूर करता हूं। मैं हमेशा से एक बात बोलता हूं कि जो आजकल की मॉडर्न डे सिंगिंग होती है वो होती है लिथार्जिक सिंगिंग, यानी कि बस ठीक है वो गाए जा रहे हैं, इतना ज़्यादा फोकस नहीं है, करेक्टर ड्रिवन सिंगिंग मुझे नहीं लगती है आजकल के लड़कों की जो सिंगिंग है। लेकिन कुछ सिंगर्स ऐसे होते हैं जो ऑटोमेटिकली आउटस्टैंड कर जाते हैं हर प्रकार की सिंगिंग को। तो ऐसा ही एक सिंगर मैंने देखा, हमारे लिटरली मतलब मैं हैरान हो गया एक बार के लिए, तो हमारे होश उड़ गए जब मैंने उस सिंगर को पर्टिकुलरली ये गाना गाते हुए सुना। गाने का नाम है PEHLA NASHA और ये गाना गाया ओबोम ने, OBOM TANGU, जो कि इंडिया के पहले गांव, the first village of India से बिलोंग करते हैं। एंड गाइज मैं ऑनेस्टली आपको एक चीज़ बता दूं, नॉर्थ ईस्ट से आया ये सिंगर अपने सिंगिंग का डंका बजा रहा है indian idol 14 के अंदर। ऑनेस्टली इसने इस बार अपनी परफॉर्मेंस में गाया है PEHLA NASHA, जो कि UDIT NARAYAN का गाना है। और UDIT NARAYAN का गाया हुआ ये गाना जब इस लड़के ने गाया, मुझे लगा कहीं ये इसके अंदर आज की सिंगिंग इन्फ्यूज ना कर दे, लेकिन इसने ओरिजिनलिटी को मेंटेन रखते हुए सबसे अच्छी चीज़ अपने नए तरीके से इस गाने को गाया, परफॉर्म करा। And to be honest, this song sung by OBOM TANGU is the best version of this song ever sung apart from UDIT NARAYAN. मतलब UDIT NARAYAN जी के अलावा अगर उनके इस गाए हुए गाने को किसी और ने सबसे अच्छा गाया है तो ये OBOM TANGU ने गाया है। इसमें मुझे कहने में कोई डाउट नहीं है, कोई शक नहीं है। एंड इसी प्रकार इस बार के indian idol 14 के अंदर कुछ आवाज़ें ऐसी हैं जो बहुत ही ज़्यादा कमाल की हैं, जिनके वोकल्स बहुत अच्छे हैं, जैसे कि आद्या मिश्रा बेहद कमाल के वोकल्स, MENUKA POUDEL बहुत ज़बरदस्त सिंपलिस्टिक सिंगर, एक सिंगर की तरह जीने वाली सिंगर हैं वो। अगर मैं बात करूं यहाँ पे Surinder, the guy who drive rickshaw, rickshaw वाला भाई जो हमारा भाई, क्या ही कमाल के सुर हैं उस लड़के के। सुरिंदर सिंह, सुरिंदर के केस में मैं एक चीज़ बोल देता हूँ, सुखविंदर सिंह का कोई भी गाना वो उठा के गाएगा ज़बरदस्त लगता है। और हाँ, एक और आवाज़ जो कि मुझे बहुत ज़्यादा इंप्रेस करके गई है इस बार, वैभव गुप्ता। वैभव गुप्ता बहुत ही ज़्यादा पिंची सिंगर है। उन्होंने भी सुखविंदर सिंह से के गाने गाए हैं मोस्टली, लेकिन उनके ऊपर एक गाना बहुत जचेगा जो कि होने वाला है भाग मिल्खा भाग मूवी का गाना। तुम लोग समझ गए होगे कौन सा वो गाना मैं बात कर रहा हूँ, कमेंट सेक्शन में लिख देना। और लेकिन मैं तुम्हें एक चीज़ बताता हूँ, इस बार के टॉप 3 जो मुझे लग रहे हैं हमें देखने को मिलने चाहिए, वो होने वाले हैं MENUKA POUDEL, OBOM TANGU और आद्या मिश्रा। तो क्योंकि तीनों तीनों डिफरेंट हैं और तीनों कमाल के हैं। लेकिन इस बार हो सकता है कि इंडियन आइडल वाले कहीं ना कहीं पे कोई और प्ले करें, लेकिन क्योंकि यार देखो मेरे को रियलिटी शोज पे भरोसा नहीं है, मुझे सिंगर पे भरोसा होता है, मैं उस हिसाब से सिंगर को बैक करता हूँ या सपोर्ट करता हूँ अपने चैनल पे। एंड लिटरली ये चलता रहेगा, इसके लिए मुझे आप लोगों की सपोर्ट लगती है। आप लोग हमारे चैनल को आगे बढ़ाइए सो that हम इस तरीके की चीज़ें करते रहें नए सिंगर्स के लिए। तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो और हाँ, अपने फेवरेट सिंगर को इंस्टाग्राम और यूट्यूब चैनल्स पे उनके सपोर्ट ज़रूर दिखाया करो, क्योंकि जब तुम उनको जाके फॉलो करोगे ना, उनका हौसला और बढ़ेगा अच्छा गाने के लिए। So stay tuned and subscribe to our channel and press the all icon button. Best of luck to OBOM TANGU, अगली बार भी फाड़ेगा लड़का। और हाँ, लिख लो, फिनाले में नजर आएगा तुम्हें OBOM TANGU.